फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं pomelo proxy app के बारे में। pomelo proxy app kya hai, कैसे यूज करें। pomelo proxy app में आपको अलग-अलग सर्वर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं pomelo proxy app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एग्री में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आपको अलग-अलग सर्वर मिल जाएगा। एरो में आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो सर्वर का लिस्ट होगा वो आपको यहाँ पर से नज़र आ जाएगा। अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्वर कनेक्ट करने के लिए आपको क्लिक टू स्टार्ट में आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से यहाँ पर सर्वर कनेक्ट हो जाएगा, तो हम इसमें क्लिक कर देते हैं। उसके बाद अलाउ में आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो सर्वर है वो कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोड और डाउनलोड स्पीड आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। कौन सा सर्वर कनेक्ट हुआ है वो देख सकते हैं। यहाँ पर से आपको स्पीड का ऑप्शन मिल जाएगा, सिक्योरिटी का ऑप्शन आपको यहाँ पर से मिल जाएगा। और अगर आप इसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। इस तरह से जो सर्वर है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.